पूरा भारात अगर आपको सस्ते में घुमना है तो आपको भारतिये रेल्वे का सहरा लेना पड़ेगा क्योंकि इससे सस्ता कुछ भी नहीं तो एक बज़े ट्राबलर होने के नाते मैंने ट्रेन में बहुत सफर किया है लेकिन आज जिस ट्रेन में सफर करने वाला हूँ साय ट्रेन का नाम है विवेक एक्सप्रेस और ट्रेन नमर है 22504 ये ट्रेन डिबलुगर से खुलती है जोकिया साम में है और कन्या कुमारी तक जाती है इस ट्रेन के अंदर में चार दिन भी आने वाला हूँ वो भी स्लीपर क्लास में जहां आपको भारत के हर तरह के लोगों स शोने चार डिबलुगर से चल कर गुवाहाथी नियो कुछ बिहार के रास्ती कन्या कुमारी को जाने वाली अपने बिल्धारित समय 19 बच कर 25 मिनट पर प्लेटफोर्म प्रमान तीन से जाएगी धन्यवाद ट्रेन बोर्ट करने से पहले मैं कुछ लोगों से बाते करता हूँ और उनको बताता हूँ कि मैं इंडिया का लॉंगस ट्रेन जर्नी करने वाला हूँ फिर ये लोग Google करते हैं सच बताओं तो कुछ दिन पहले भी मुझे यहीं लगता था जब तक कि मैंने मंकी मैंजी का एफ वीडियो नहीं देखा था आपको ऐसा लगता है कि कश्मीर से लेकि करन्या कुमारी तक इंडिया का लॉंगेस रेन रूट है फिर मैं जब इन से पूझता हूं तो ये बताते हैं कि हमने तो सोने वाला सीट बुक किया था लेकिन हमें तो सिर्फ बैटने को सीट मिला है एक्चुली ये लोग स्लीपर क्लास में फर्स्टाम ट्रावल कर रहे हैं और इनको मीडिल बर्थ अलोट हुआ है एसलिए इनको इस बात की जनकारी नहीं है कि मेडिल बर्थ को सोने के लिए ऐसे सेट किया जाता है फिर मैं इनका बर्थ ऐसे सेट करता हूं और इनको बताता हूं कि ये सीट आपका है और आप इस पर सोका जा सकती है and you know what, after knowing this, they become very happy फिर मैं अपने सीट पर जाकर बैठ जाता हूं अब देखो मैं सोने ही वाला होता हूं तब ही मुझे सुनाई परती है कि रात को ट्रेन में जूता चपल चूरी हो जाता है ऐसा सुनते ही मेरा ध्यान अपने जूते पर जाता है फिर मैं वो करता हूं जो मैं जब दूसरों को करते हुए देखता था तो काफी हसता था अगली सुबा उठते ही मुझे एक बैड न्यूज मिलती है कि हमारे कोज में पानी नहीं आ रही है फिर मैं प्लेटफार्म पर ब्रस करता हूँ और रेलो को वाटर इस सुच को लेकर कमप्लेन करता हूँ वैसे ये बच्चा काफी टाइम से रो रहा था फिर जैसे ही मैंने इसे अपने गोद में लिया ये पता नहीं क्यों चूप हो गया साथ आप में से कुछ लोगों को ये बात पता नहीं होगा कि 1.54 मिलियन पीपल वर करते हैं इंडिया रेलोज के लिए मतलब इतने लोगों का घर चलता है इंडिया रेलोज के वज़ा से खेर ये तो आपड़ा बस उनका है जो इंडिया रेलोज के लिए वर करते हैं लेकि ना जाने कितने और ऐसे लोग हैं जिनका घर इंडिया डेलेज के वेल से चलता है। जो कि अच्छी बात है। लेकिन दूख इस बात का है कि कुछ लोग नाबालिक बच्चों को घर चलाने का साधन बनाते हैं। और ये आकला टेप एडेप पढ़ते जा रहा है। क्योंकि उनको ये बात समझ में आ गया है। जब एक बच्चा की इसे कुछ मांगता है तो बहुत कम लोग ही माना कर पाते हैं। खरदो पर को मैं और ये दोनों दीदी लुटो खेलते हैं और जो भी हारेगा गाना सुनाएगा। मैज के सुरुआत में मुझे पूरा विश्वास था कि मैं तो जीत ही जाऊँगा। बाई देखो कितना बुरा लगते हैं दिखाता हूँ अभी मैं। लेकिन हो कहते हैं ना पासा कभी भी पलड सकता है। बाई मेरे साथ अपी काफी बुरा हो यार। मेरे हारने के बाद सारे कोप असेंजरी एक जूट होकर गाला सुनाने को कहने लगते हैं। अब देखो गाना-गाना में कोई दिक्कत नहीं था, लेकिन जली तिर्में कभी मुझे गाना-गाना पड़ेगा। ऐसा मैंने कभी नहीं सोचा था। कर फाईली मैं गाना काता हूँ जीना है तो फस के जीओ जीवन में एक पल भी रो ना-ना फस नहीं तो खे जिंदगी जला फिर जाए जीना है तो फस के जीओ जीवन में एक पल भी रो ना-ना फस नहीं तो है जिंदगी रो रो के जीवन ये खो ना-ना तैंक यू सो बच मैंने इतना अच्छा गाया लेकिन आपने ताली नहीं बजाया अरे आप ही को बोल रहा हूँ जो अभी आप मेरा बीटो देख रहे हो खेर मेरे को पसेंजर्स ने ताली बजाया सामको सारे को पसेंजर्स को बिस्कुट खिलाकर मैंने उनसे जान पहचान कर ली ताकि मेरा आगे का सफर बोरिंग ना हो और इस तरह से डेटो की समापती होती है अगर इतनी भीड़ देकर आपको लग रहा है कि ये जेनरल क्लास है तो आप गलत है ये स्लीपर क्लास ही है और ये मेरा ही कोच है जब अस्टेशन पर ट्रेन रुकी तो मैं सोचा कि उन्हा बाहर जाकर फेस धोलिया जाए लेकिन इससे पहले कि में बाहर निकल पाता ट्रेन स्टेशन से खुल जाती है बाई कल रात से ये पंखा मतलब पूरे एक अपार्टमेंट का पंखा बंद है बाई पंखा नहीं चल रहा गर्मी तनी लग रही क्या बता हूँ अब ही मतलब आज मेरे को दो आसा ना क्या हो सकते हैं सफोकेशन हो रहा है यार मेरे को भुटन जैसा हो रहा है मन कर रहा है निकल जाओ मैं ट्रेंट से तल तक बहुत अच्छा लग रहा था तकना आज ट्रेन में इतनी भीड हो गई है पानी की कमी है अब आप बोलोगे कि जब पानी ही नहीं था तो मैंने ब्रस कैसे किया तो मैं ब्रस बॉटल के पानी से करता हूँ और वास्रूम दूसरे कोच का जाकर यूज करता हूँ सच बता हूँ तो आज मैं थोड़ा सैड फिल कर रहा था लेकिन फिर मैं खुद को थोड़ा समझाता हूँ कि मैं इस ट्रेन का सफर इसलिए कर रहा हूँ ताकि मैं खुद अनुभाव कर पाऊँ कि आखिर कुछ लोग चार दिनों तक इस ट्रेन में सफर कैसे करते हैं उन्हें कौन-कौन सी परिसानियों का सामना करना पड़ता है रहले वे को वापस एक कंप्लेन करता हूँ लेकिन इस बार फैन के लिए और दोपर को वापस मैं लुड़्डो खेलता हूँ लेकिन इस बार इन के साथ है और ये गेम थोड़ा रिस्की था रिस्की इसलिए क्योंकि जो हारेगा उसे डियर मिलने वाला है इसलिए मैं अपने पूरे कंसेंट्रेशन के साथ ये गेम खेल रहा था सुरुवाद में तो ऐसा लग रहा था कि मैं हार नहीं वाला हूँ जो डर था वही होता है मैं फर्स्ट नहीं आता हूँ और गेम के रूल के अनुसर बस फर्स्ट को डियर नहीं मिलेगा आप इनकी फ्रेंड है जो मेरे को नहीं जानती है इनके साथ ट्राबल कर रहे है इनकी फ्रेंड का मुझे नाम पूछना है ये मुझे डियर मिला है इनके तरफ से मैं इनकी फ्रेंड का सीट अमर पूछके आतो चाता हूँ डियर कम्प्लेट करने लेकिन सीट के पास आने का बाद कुछ टंग खड़े रहता हूँ क्योंकि चलती ट्रेंड में एक अंजान लड़की से नाम पूछना इस नोट आईजी टास्क बाई बाई इतना डरा हुआ था कि मुझे पता ही नहीं चला कि उन्होंने अपना नाम क्या बताया खर कुछ भी हो मेरा डियर कंपलीट हो गया तो मैं इनको ये डियर देता हूँ कि इनको किसी पस्टेंजर से जाकर उनका नाम पूछना है और ये भी पूछना है कि वो कहां जा रहे है बता हूँ ओ भाई अब इनका चांस इनको डेर देना बता हूँ आपका डेर क्या है भाई को डेर मिलता ये अज़ाल दर्गी के सामने जाकर उसको रामेंटी वाला गाना गाना पड़ेगा अब भाई का चांसा ये नहीं कर रहा है नॉर्मल सा डेर दे दो नॉर्मल सा डेर दे दो प्रिस चले गाना सुना दो भाई से तो सस्ता को डेर मिली नहीं सकता चल गाना सुना इस गेम के वज़ा से सिर्फ हम नहीं हस रहे थे सारे को पस्तिंजर्स के चेहरे पे मुजगान था और ये देखकर मुझे काफी अच्छा लगा रात को साथ बज़े हमारी ट्रेन पहुँचती है विसाखा पत्नम और इस तरह से टे थ्री की समाप्ति होती है अगले दिन इस भाई को पता नहीं क्या हो जाता है ये बीना मुझे से पूछे मेरे लिए नास्ता ले आता है और कहता है आपको खाना ही पड़ेगा और जब मैं इसका नास्ता कर लेता हूँ ये बहुत खुस हो जाता है ऐसे आज वो दीन था जहां हमें एक दूसरे को अलवीदा कहना था मैंने न सबसे एक कॉमन सवाल किया आखिर हुँ अपना घर छोड़कर इतना दूर क्यूं जा रहे हैं तो सबका जवाब आया जौब करने वैसे ये मेरे साथ अपना एक टैलेंट सेर करती है और कहती है कि अगर मैं कर लूँगा तो ये मुझे एक चॉकलेट देगी मैंने बहुत परियास किया लेकिन मुझसे नहों पाया मुझसे क्या किसी से भी नहीं हुआ जबकि ये बड़े हराम से कर पारी थी खेर कुछ टाम के बाद आगमन होता है ये दीदी का अंगल एक किलोमेटर रगा दो रूपया बहिया मेरे गाली पे बैटने हो चाहेंगा आप एंड़ रूपीज एक किलोमेटर वैसे मैं अपना बीजनेस करी रहा होता हूँ तभी मुझे दिखता ही कि हमारे कुछ में कुछ पसिंजर सापस में जगड़ा कर रहे तो मैं डर से अपना बीजनेस बंद करके चुप चुप अपने सीट पर बैट जाता हूँ कैर फाइली 2.30 में ये लोग अपने स्टेशन पर उतर जाते हैं और फिर करीब रात को 7 बजे ये दोनों दीदी और ये भाई भी अपने स्टेशन पर उतर जाते हैं बाई पुरा ट्रेन काली हो गया लगबब सारे लोग उदर गया जब मैं ट्रेन में चड़ा था तो उस टाम भी अपने कोच में केला ही था और अब जब ट्रेन को बाई-बाई बोलने का टाइम आया है तो इस टाम भी अपने कोच में केला ही हूँ वैसे देखा जाए तो हमारा लाइफ भी स्ट्रेंज जर्णी की तरह है जहां लोगों का आना जाना लगा रहता है खर रात को दो बज़े फाइनली मेरी ट्रेन पहुचती है कन्या कुमारी वेलकम टु कन्या कुमारी भाई करिबसी घंटे का जर्नी करने के बाद मैं फाइली पॉच चुका हूं था आज मेरा पाच बादी तरह है मैं ने तरह को ट्रेंड बोर्ट किया था और आज तुम्हारा इकिस तरह को पास दिन फॉजाते है वट तरह से चार दिन मानके चलो ज कर सकता हूं वैसे कुछ टाइम इस टेबल पर ही बैठा रहता हूं फिर जब नीद आने लगती तो मैं डॉमेटरी ऑफलाइन बूग करने का परयास करता हूं लेकिन ऊपर आकर देखता हूं तो सारा डॉमेटरी बंद पड़ा था सोचा डॉमेटरी ले लूँ बट कोई है इस ब्लोग को एक पर समाप्त करता हूं बिलता हूं आप से ऐसे किसी और इंडरेस्टिंग ब्लॉग में तब तक के लिए अपना ख्याल रखे और हाँ इस पीडियो पे कमेंट जरूर कीजिएगा